नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल तिवारी फैमिली व्लोग पर आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्त और मस्त होंगे चले फिर शुरुआत करते हैं आज के व्लोग की नवरात्री का ये पवित पर्व हमारे जीवन में शक्ति, भक्ति और सकरात्मक संचार करता है आज हम बात करेंगे नवरात्री के साथवे दिन की जो माताकार रात्री को समर्पित है माताकार रात्री का स्वरूप अंदकार और शक्ति का प्रतीक है उनका रंग काला है जो हमें यह दर्शाता है कि अंदकार में भी प्रकाश की किरन होती है मातकार रात्री के चार हाथ है एक हाथ में त्रिशूल है जो बुरायों का नाश करता है दूसरे हाथ में खड़क है जो भक्तों को रक्षा प्रदान करता है तीसरे हाथ में वरद मुद्रा होती है जो हमें अशिरवात देती है और चौथे हाथ में अभाय मुद्रा होती है जो सरक्षा और साहस का प्रतीक है उनका स्वरूप हमें ये सिखाता है कि चाहें कितनी भी कठिनाईया जिन्दगी में क्यों ना हो हमें हमेशा साहस के साथ आगे बढ़ना चाहिए इस दिन माता की विशेश पूजा की जाती है भक्त कालिक तिल, उड़त की डाल और नारियल से उन्हें प्रसंग करने की कोशिश करते हैं पूजा का विधान इस प्रकार है कि भक्त उपवास रखते हैं और माता को फूल, फल और मिठाया अर्पित करते हैं खास कर कालिक तिल का महत्व इस दिन विशेश रुप से होता है इसे अर्पित करने से भक्तों को शक्ती और उर्जा मिलती है माता काल रात्री का आशिरवाद राप्त करने के लिए भक्त, ओम, जय माता दी का जाप करते हैं ये जाप ना केवल मन को शांत करता है बलकि आत्म बल को भी बढ़ाता है इस दिन भक्त हवन भी करते हैं जिसे वातावरन में सगरात्मक्ता का संचार होता है माता काल रात्री हमें यह सिखाती है कि जीवन में चाहें कितनी भी कठिनाया क्यों ना आए अगर हम सही इरादे और भक्ति के साथ आगे बढ़े तो सभी बधाये दूर हो जाती है इस दिन का महत्व केवल पूजा तक सीमित नहीं है बलकि यह हमें आत्म विश्वास और साहस देने का भी एक माध्यम है दोस्तो अगर आप भी जीवन में बदलाव लाना चाहते हैं या फिर किसी समस्या का सामना कर रहे हैं तो माता काल रातरी के क्रिपा अवश्य प्राप्त करें माता रानी की भक्ति से आपके सारी दुख्स दूर हो जाएंगे दोस्तो सुबर जल्दी उठकर मैंने अपनी दिन चर्या की शिर्वात की सुबर की समय पूजा करना मेरी पहली प्रात्मिक्ता होती है नौरातरी के साथवे दिन मैं माता रानी की पूजा कर रही हूँ सुबर की पूजा करने से सच में मन को बहुत शान्ती मिलती है पूजा के बाद मैंने आरती की और उसे पुरे घर में खुमाया जिसे घर में सगरात्मिक्ता का संचार होता है और घर भी एक्रम शुद रहता है आरती करने के बाद मैंने अपनी चैन्टिंग जो है कंप्रेट की और उसके बाद मैंने चाय बनाया और उसका आनंद उठाया आज मेरे ओफिस का सेकेंड लास्ट दिन था और मैं तीन दिन बाद जो है ओफिस गई थी तो वहाँ पर जाकर सभी से मिलकर बहुत अच्छा लगा सभी मुझे देखकर बहुत ही खुश हुए और ये देखकर मेरा मन भी बहुत खुश हो गया ओफिस में आज कोई बड़ा तास तो था नहीं लेकिन जो भी पैंडिंग काम था मैंने उसको कम्प्रीट किया और उसके बाद जो है मैं घर वापस आ गई दिन की शुआत पूजा करने से और आफिस में अपने काम को सफल पुर्वक पुरा करने का और बहुत सच में अच्छा रहा दोस्तों ये वीडियो जो है मातक काल रात्री के जानकारी के बारे में था और थोड़ा पहुच जो है मेरे लाइफ अपडेट के बारे में भी था तो अगर जो आपका हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूले तीवारी फैमली व्लॉग को अपने विचार कमेंट में जरूर साचा करें चलिए माता रानी का शिर्वास सभी पर बना रहे मिलते हैं आप से कल के व् बबाई जय हिंद जय माता दी